हेलो फ्रेंड्स उन्नेती कमपेटिशन क्लासिस में आप सभी का फिर से एक बार हार्दिक स्वागत है मैं उमेश दोस्तों हम बात कर रहे हैं रूल सॉन स्पॉर्टिंग एरड इन इंग्लिस ग्रामर यह इसका पार्ट टू होगा पार्ट बन मैंने अलड़ी इस चैनल पे अ इंपॉर्टिंट है आप चाहे ल्डीसी का एकजाम दे रहे हो सेजर नकर एकजाम दे रहे हो या फिर MTS के एकजाम दे रहे हो उन्ह अग्जाम के लिए यह कुछ कॉमन एरड जो है है ने कई आप पूछे जाते हैं वो मैंने आप सभी के जामने प्रसुत करें प्रस्तुत करें इस वीडियो के माद्यम से उम्मीद करता हूं कि दोस्तों आपको ये questions पसंद आएंगे अगर ये questions आपको पसंद आए तो चैनल को please like करना मत भुलिएगा इस वीडियो को like जरूर करना और जो भी आपके friend है competition के त्यारी कर रहा हैं सीरस तरीके से त्यारी कर रहा है उन तक इस वीडियो को पहुचाने का कस्ट जरूर करना दोस्तों ठीक है चलिए बढ़ते हैं अपने question number 11 के ओर कि देखिए question number one to ten मैंने औरडी अप्रड कर दिया आपको बताया तो मैंने वह अब देख लेजीगा question number 11 में है आपका देखिए इसमें कुछ rule है basic ABCD इसके चार सेक्षिन होते हैं SSC के exam में ही आपको बोलेगा find the error कौन से पार्ट में error है ठीक है उसमें आपको चार भाग देगा ABCD चार बोर्शन देगा किसी एक पार्ट में आपको error मिलेगा अगर error ना हूँ तो आपको choose करना है D no error लेकिन banking के exam में थोड़े से जो common error होते हैं वो थोड़े typical हो जाते हैं उनके sentence काफी lengthy होते हैं उसमें पांच भाग होते हैं A, B, C, D, E, E होता है no error का ठीक है जिसमें कोई error नहीं होता है वो part E होता है तो इस तरह से थोड़ा सा banking की जो grammar का जो question होता है वो थोड़ा सा wide होता है लेकिन SSC में बहुत ही common आपका basic knowledge जानना चा numerable, pupil, work seen in the ground देखिए इसमें क्या है मैं आपको बताऊं कि इसमें जो यह nothing but है यह जो nothing but आप देख रहे हैं nothing but के बाद singular और plural मतलब एक वचन और बहुवचन noun आ सकती है लेकिन but condition क्या है verb जो आएगी वो हमेशा क्या होगी singular होगी verb क्या होगी हमेशा singular होगी verb क्या है हमारे पास यहाँ पर var यह देख रहे हैं var var का singular क्या होगा was तो कौन से part में हमारे पार error है error c यह जो part c है इसमें हमको error है हम इसको choose करेंगे exam में clear होगे आपको बच्चो nothing but के बाद singular या plural noun यूज हो सकती है उससे कोई फरक नहीं पढ़ता ठीक है लेकिन जो वर्व होगी वर्व हमेशा क्या होगी singular होगी अगर वर्व है तो वाज होगा यहां पर ठीक है बच्चो के लोगे आपको नोट्स बनाईए ध्यान से लेकिए काफी बच्चो की तरह आपको मैं समझा रहा हूं ठीक है चलिए बढ़ते हैं हम question number 12 के और question number 12 हमसे यह कहता है क्या कहता है पढ़ते हैं चलो the number of students part A में है the number of students taking admissions in the colleges are rising ठीक है देखे ऐसे questions के हमारे पास दो phase होते हैं एक होता है a number of और एक होता है the number of ठीक है यहां पर क्या है दा लगा है और कभी-कभी देता है हमको ए नंबर आफ का questions exam में तो दोनों में फरक क्या होता है आप देखिए a number of जो होता है उसका मतलब होता है कई सारे धेड़ सारे बहुत सारे ठीक है दा number of इस यूज करा जाता है numeric मतलब संकिया में यह जो होता है यह मैंसा singular होता है मतलब दा number of singular होता है ठीक है अब इस conditions में अगर दा number of singular होता है तो यहां पर जो यह आर लगाए आर तो यहां पर क्या आएगा इसके स्थान पर आएगा इस ठीक है आर की जगह पर इस होगा अब हम बढ़ते हैं question number 13 की और अब आगे ए नंबर ओफ ठीक है ए नंबर ओफ यहां पर देखिए आप इसके जगह पर क्या होगा हमारे पास आर का यह उजगा तो इसलिए एक्जाम में आपको दा नंबर ओफ करके एक्जाम में questions दे या इनंबर ओफ करके एक्जाम में question दे आपको दोनों रूल पता होने चाहिए ठीक है क्या ए नंबर of मतलब कई सारे पुल्रले तो वर्ब भी आएगी plural मतलब बहु अचानी वर्फ हमारे पास आएगी दा नंबर अफ होगा तो मतलब नुमारिक की बात कर आए संख्या की बात कर आएतनी संख्या है हमारे पास में तो वहां पे क्या आएगा singular वर्ब का ही use होगा ठीक है तो इसलिए आप ध्यान दीजिएगा अगर अगर नहीं है तो पार्ट दी को हमने चूज करना है ठीक है देखिए बच्चो इस तरह की questions commonly देखने को मिलते हैं एक्जाम में चाहे वो SSC का एक्जाम हो या फिर किसी banking का एक्जाम ही क्यों ना हो ठीक है देखो यहां पर क्या होता है हमको एक चीद देखनी है सबसे पहले हमको यह चेक करना कि real subject क्या है यहां पर real subject exact है क्या latest methodology यह जो है हमारा real subject है ठीक है ना कि companies profile या कि employees real subject यह नहीं है real subject हमारे पास है latest methodology की बात को कर रहा है अबर ठीक है off से पहले जो पार्ट दिया है the latest methodology ठीक है off से पहले जो पार्ट है वो subject है ना कि बाद में आया कोई भी subject ठीक है देखे क्या होता है methodology क्या होता है हमेशा singular होता है तो verb क्यासी आएगी common सी बात है singular तो कौन सी पार्ट में एरर होगा पार्ट सी में एरर होगा आर के जबर पर क्या आएगा इस आएगा ये आपका exam में 2011 में पूछा गया 2009 में पूछा गया 2006 में पूछा गया 2013 में पूछा गया same pattern same questions आएथा exam में SSC के only में SSC के आपको बदा रहा हूँ year किस किस में पूछा गया था देखे जितने भी question में आपको दिखा है वो सब SSC के exam में पूछे गये थे अगला जो भी में मैं part लेके आऊंगा उसके bracket में लिखूंगा कि किस किस year में ये questions पूछा गया है ठीक है आगी 10 questions में आपको पर्जेंट करूँगा इस वीडियो में उसके बाद जो भी part आपको मिलेंगे common error के उस सम्में में bracket में year लिखूंगा और ये सब questions जो होंगे वो SSC में पूछे गए होंगे ठीक है यहाँ पर clear होगी आप part C में error है अब हम बढ़ते हैं question number 15 के ओर question number 15 को आप ध्यान से देखिए pause करिए अगर आपको आता है तो आप अपना right answer किसी rough page पे लिख लिख लिजे साइड में और मेरे जो answer अभी मैं आपको दूँगा उससे tally करिए कि आपको कितने questions सही आते हैं ठीक है यहां कहा रहा है not one of the five members of the committee were able to present a viable solutions देखिए यहां पर क्या है committee कभी कभी हमको पूछता है कि right spelled word कौन सा है सही word चाटी है कौन सा होगा तो committee की spelling के पर पूछ लेता है तो अब committee को आप याद कर लेजे spelling की क्या होती है C O M M I T T E कमिटी में आपको क्या होगा इसमें दो बार तो M I है दो बार T I है और दो बार E I है ठीक है इस से सब याद करिए चलिए बढ़ते हैं उसमें देखिए क्या होता है इसके लिए बेसिक रूल होता है not one, no one nobody यह सब क्या होता है singular होते है और वर्ब भी singular है की common सी बात है इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बता रहो कि SSE कितना basic पूस्टा देखो वर्ब, वर्ब, वर्ब अगर आपको वर्ब पे command है आपके कि higher कुछ rule है basic गिने चुने rule है SSE में आने के लिए बस वो याद कर लो आपके सारे questions exam में attempt होने वाले fulfill 100% सही जैसे अब आप देख रहे हो पांचों question चल रहा है हर्ब की बात कर रहा है तीक है यहाँ दोबारा आप rule लिखो कुछ not one, no one या nobody कहे यह सब क्या उतर singular होते है कभी के लिए हमको देता कि nobody of the members अब लोगी दरूर पढ़ा ही नहीं लिखिया आप लिखिये आपको मैं बता रहा हूँ extra में कुछ knowledge तो आप not कर लिए अगर आपको पता नहीं है तो अगर पता है फिर जो सब सही है तो यहाँ पर क्या होगा part B जो है यह जो आप देख रहे है part B part B को जो आप देख रहे हैं ध्यान से इसमें वर की जगे पर वाज हुआ ठीक है अब हम बढ़ते हैं question number 16 के ओर देखिये यह questions बहुत ही tricky questions है यहाँ पर क्या कह रहा है अगर आपने मेरी channel में एक lucent book है English grammar की तो उसका part 1 या part 2 में मैंने discuss करा था आपसे दा दा जिसमें मैंने article यूज करा था ना शायद वो part 3 lucent का उसमें मैंने आपको grammar के rule बताया है यह वाला मैं आपको जितने question दिखा रहा हूं वो सब part 1 part 2 and part 3 जो English lucent मैंने अपड़ करी है उसमें सब कुछ मैंने के लिए कर दिया है अगर अपने वो वीडियो नहीं देखा है अगर आप grammar में काफी week है तो उन सब वीडियो को भी आप watch करिए grammar के rule सीखिए उसके बाद यह mock test अगर आप attempt करेंगे तो आप confidence level build up होगा बहुत जल्दी बनेगा और एक्जाम में जो आप बैटेंगे तो अपकर अलग ही एक charming होगी confidence होगा आपकी knowledge के अंदर ठीक है देखिए यहाँ पर क्या रहा है the innocence and playfulness of a child exists in every human being देखिए यहाँ पर क्या कर रहा है यहाँ पर एक ही child की बात कर रहा है जो क्या है इन्नोसेंस भी है और playfulness भी है ठीक है दोनों features God ने उस एक बच्चे के अंदर दिये है ठीक है देखिए यहाँ पर अगर article दा लगा है और अगर यहाँ पर दा नहीं लगा है तो यहाँ पर क्या एक ही बच्ची की बात कर रहा है तो यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर simple सी बात है आप जिलाग गौर करो यह बनेगा singular ठीक है यह बनेगा singular अगर यहाँ पर दा होता और यहाँ पर भी दा playfulness होता तो यहाँ पर दो बच्चे हैं अलग-अलग अगर यहाँ पर अगर वो कभी a innocence बोले और यहाँ बोले a playfulness तो भी क्या है दो अलग अलग बच्चों की बात कर रहा है ठीक है तो यहाँ पर देखे हमारे पास क्या है यह exist जो है यह क्या है plural verb लेकिन यहाँ पर हमको व्याना है इसको singular में लेना है तो singular जो verb बनेगी कैसे बनेगी अगर मैं इसमें यहाँ पर s लगा दूँ ठीक है तो हमारा जो sentence है पूरा right हो चाहेगा तो हमारे part b में क्या है इस part b में क्या है error है ठीक है इस तरह से आप इसको सीखेंगे ठीक है एक्जाम में अगर आपको बोले ठीक है ना कोई दा करके यहाँ लगा दे और एंड से दा दुबारा बोले तो यहाँ पर ज्यान रखना वर्पॉन से लगानी है तो यह बहुत ही बेसिक रूल है देखो बच्चो अगर अब ध्यान से वीडियो को देखते हैं ध्यान से रूल को समझते हैं तो कर जाएंगे टरने की जुरूत नहीं है ठीक है question number 17 में the president of the company and the friends देखिए question number 16 में मैंने same base पे copy करा है यहाँ पर same 70 question number लिया है तो दोनों के रूल काफी मैच होंगे यहां देजिएगा देखिए the president of the company the president and the friend ठीक है यह जो the president है and the friend है दो अलग अलग व्यक्ति की बात कर रहा है has arrived तो यहाँ पर क्या है plural verb का use होगा यहां पर ठीक है तो has की अपर क्या आएगा has का plural क्या होता है have have to part b में हमारे पास इस समय error आ गया ठीक है question number 18 की तरफ हम बढ़ते हैं देखो question number 18 उमीद कर रहा हूं कि बच्चों आपको यह सभी questions समझ में आ रहे होंगे कि किस तरह से हमने रूल को apply करा और किस तरह से हमने questions में error find out करी कि हां इसके इस पार्ट में error है ठीक है देखिए pond and fish make an enchanting scenery ठीक है यहाँ pond and fish दो अलग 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 unit है ठीक है लेकिन दोनों मिलकर क्या होती है एक best scenery मतलब एक अधबूत scenery बना रही है तो यहाँ पर क्या होगा दोनों मिलकर एक ही role play कर रही है ठीक है enchanting scenery को create कर रही है ठीक है तो एक काम कर रही है तो एक ही word यूज होगी मतलब singular verb यूज होगी यहाँ पर ठीक है यहां पर E के बाद S आएगा मतलब की पार्ट B में हमारे बाद एरर था अगर हमको पूरा सेंडर्स ठीक करना है तो हम क्या बोलेंगे पॉंड एंड फिश मेक्स एन एन चांटिंग सीनरी किलिर हो बच्छों आपको दो अलग अलग थे पॉंड अलग चीज़ा है फिश अलग चीज़ा लेकिन दोनों मिल करके एक क्रियेट कर रहे हैं बड़ी खुबसूरत सीनरी तो हम लोग हम लोगा में फोकस का सीनरी पर जो उन्हें बनाया है और सिंड्री क्या होती है हमेशा सिंगुलर होती है ठीक है तो इस तरह से हमने इसमें भी एर्र पाइंड आउट करा कि इसमें एर्र क्या था ठीक है बच्छों अब हम बढ़ते हैं कॉस्टन नमर 19 के ओर कॉस्टन नमर 19 यह रहा आपके स्कुन पर पढ़ एर्र पार्डी में कहा रहा है और कोई एर्र नहीं है तो देखे क्या होता है एज वैल एज वाले जो सेंटेंस होते हैं और साथ में क्या होते हैं एलोंग विद टूगेदर विद बिसाइड्स इन एडिशन टू यह अप लिखिये रूल यह कुछ सेलेक्टिट वर्ड होते हैं अगेन बोल रहा हूं अप लिखें नोट से अगर आपको धूल नहीं बता हैं तो एज वैल एज एलोंग विद फिल लगए कॉमा टूगेदर विद फिर कॉमा लगए बिसाइड्स इन एडिशन टू इस टाइप के सेंटेंस जो होते हैं उसमें वर्ब जो यूस करी जाती है इनसे पहले आए इनसे पहले आए सब्चेक्ट के एकॉर्डिंग ही आती है the member of as well as से पहले सब्चेक्ट क्या है हमारे पास यह the members ठीक है यह सब्चेक्ट है जो क्या है पुलूरल है ठीक है वर्ब जो दी गई है इसमें does not ठीक है यह क्या दी गई है singular दी गई है बड़ यहां पर हमको क्या यूज करनी है इसकी जगए पर आएगा do not yes हट जाएगा हमको क्या करनी है इसको पुलूरल बनाना है ठीक है तो इसलिए कि आगा does नहीं आएगा यहां पर आएगा do not देखे कितने बेसिक रूल है सच में बहुत बेसिक रूल है बच्चो अगर आपके इंग्लिस काफी वीक है तो आपको डढ़ने के आवशक तरफ पहले वाद बुकुल ही नहीं इंग्ल आपका बिल्डप हो जाएगा को कुश्चन नमबर 20 कुछ इस तरह से है इटीज में यह अक्चुली है यह थोड़ी सी टाइप मिश्टिक है हूँ शुड बी ब्लेम्ड फोर अल दा प्रॉब्लम्स अगर तो यह नहीं है तो पार्ट डी को चुश करना है ठीक है पॉस करिय है और थोड़ा इसको आपने कोडिन सॉल्फ करने का परियास करिए अगर वह बच्चा इसको सॉल्फ कर देता है तो रियल में उसके त्याहरी बहुत अच्छी है यह एससी सीजर के एक्जाम में पूशा गया था 2015 में उसके बाद पूशा गया था 2009 में LDC के एक्जाम में औ पॉस करिए और सॉल्फ करके बताइए कि राइट इस अंसर का क्या होना चाहिए और फिर इसको मेरे अंसर ते टैली करना ठीक है देखो बच्चों क्या होता है जो इस तरह के सेंटेंस हैं जिसमें इस म अर लगी हो इनको हम लिंकिंग वर्ब कहते हैं ठीक है इनको हम क्या कहते हैं यह एक्ट्षन वर्ब नहीं होती इनके त्रू हम एक्ट्षन को नहीं दिखाते हैं कि इन्होंने कुछ करा ठीक है इसके help से हम बात को करते हैं कि काम क्या हुआ था ठीक है जैसे he is a teacher ये एक simple statement है वैर एक teacher है बस इसने कोई action नहीं कर रहे है जहने अपना काम कुछ नहीं कर रहे हैं कि हान भी वो teacher है आए में teacher मैं teacher हूं तो बस यह मैं यहां पर जो इजाया दोनों की कर रें तोनों की विसमें भी इसमें एक्ट्रॉन आएगा। मैं अपर आपको रियर्म में न सब्चेक्टी बोगद उ Fantastic पे आपके तैडमी बहुत अच्छी आप देखिए, वो objective case में नहीं आएगा, part A में it is, जो me है, यहाँ पर, me की जगरे पर I होगा, it is I, who should be blamed for all the problems, me verb ना होते होए subject होगा, यहाँ पर नहीं आएगी मतलब, इसलिए हमने लिखा, क्या लिखा, it is I, यह वर्ब यहाँ पर कभी नहीं आएगी, it is I होगा, जो, यह जो question था, यह बहुत अच्छा question था, थोड़ा इसमें grammar में command अच्छी चाहिए, इंग्लिस grammar में, तभी क्यों बच्चे को solve कर पाएगा, तो बच्चो यह थी हमारे question number total 10, ठीक है, अब आप अपने आपको check करी, कि अपने 10 में से कितने question हैंगा, सही जवाब दिया, कितने number आए, आप चाहो तो comment box में लिखके भेज सकते हो, चाहो तो, परना कोई बात नहीं बच्चो, ठीक है, मैं जल्द एक नए वीडियो के आया था, वो सभी question SST में पोचे गए होंगे, तो इसी के साथ मैं लेता हूँ आपसे अलविदा, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, आपने rules सीरे से किसे लिखे हों, तो प्लीज इस वीडियो को like करेगा, और जो भी friend है ना, उन तक इस वीडियो को share करने का प् और अगर आपके 10 में से केवल 2 से 3 questions सी write हुए हैं, तो आप Lucent की जो मैंने privilege बना रखे हैं, जो grammar के rule मैंने बताए हैं आपको, वो please जरूर देखेगा, ठीक है, इस standard rule है, important जो rule है केवल बही बताए हैं मैंने, बाकी मैंने books में से rules को skip कर रखा, छोड़ रखा, ठीक है, आप SSC के त्यारी कर रहे हैं, तो उस book को पर इस जरूर देखे, उस video को जरूर देखे, जंसे समझाने का परियास कर रखा है मैंने, अपने notes बनाईएगा, अगर notes नहीं बना रहे हैं, केवल वीडियो देख के लिए आप सोचते हैं, हाँ, मैं सीख लूँगा, तो थोड़ा बह के आने वाले exam के लिए, उन्नती competition classes की पुरी team की ओर से, और मेरी ओर से, आपको all the best, मिलता हूं जब एक नए वीडियो के साथ, धन्यवाद